राम राम किसान भाइयों, मैं अरविंद tomar, आप देख रहे हैं AK kheti jankari YouTube channel. किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपने मिर्च की क्रॉप कर रखी है और मिर्च की क्रॉप में आप sulphur का उपयोग करने जा रहे हैं तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मिर्च की फसल में सल्फर का उपयोग हम कब करें और कितनी मात्रा में सल्फर का उपयोग करें और सल्फर का उपयोग करने से हमारी मिर्च की फसल में क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलते हैं। आज की वीडियो में हम इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। परंतु उससे पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हुए हैं, जिन्होंने मिर्च की क्रॉप कर रखी है, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें, जिससे आने वाली वीडियो का उन्हें तुरंत नोटिफिकेशन किसान भाइयों मिल सके। तो किसान मित्रों, अगर आप मिर्च की क्रॉप आपने कर रखी है और अभी जो दिन का टेम्परेचर देख रहे हैं बहुत ज़्यादा लो चल रहा है और रात का टेम्परेचर भी बहुत ही अधिक लो है और दिन का टेम्परेचर भी गिरा हुआ है, रात का टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है। अगर इस तरह की स्थिति है आपके यहाँ के मौसम के अनुसार, आप जब दिन का टेम्परेचर ज़्यादा लो हो और रात का टेम्परेचर लो हो तो उस स्थिति में आप अपनी मिर्च की फसल में सल्फर का उपयोग कर देते हैं तो हमारे जो पौधे में जो पीलापन दिखाई दे रहा है, तो सल्फर अगर इसके फ़ायदे की जब हम बात करें तो सल्फर का उपयोग करने से जो हमारे पौधे में जो पीलापन दिखाई दे रहा है वह सल्फर उसको हटाने का काम करती है, पौधे में नई किल्ली का निर्माण करने का भी काम करती है सल्फर। किसान भाइयों, जो अब टेम्परेचर लो हो जाता है और पौधे में पीलापन दिखाई देता है तो उस स्थिति में और भी जो दवाएँ हैं, अच्छी अच्छी दवाएँ काम नहीं करती हैं, लेकिन सल्फर का उपयोग इस स्थिति में जब टेम्परेचर लो हो उस स्थिति में अगर आप उस वातावरण में अगर आप सल्फर का अपनी मिर्च की फसल में उपयोग कर देते हैं तो सल्फर बेहतरीन तरीके से अपनी मिर्च की क्रॉप में यह कली निकालने का काम करती है, पीलापन जो है उसको हटाने का बेहतरीन तरीके से सल्फर काम करती है और जो फूल और फल ड्रॉपिंग हो रहा है वह उसको रोकने का भी काम सल्फर करती है और सल्फर हमारे जो मिर्च के पौधे पर जो फंगस का अटैक है उसको रोकने का भी बेहतरीन तरीके से एक फफूंदी नाशक का भी सल्फर काम करती है। सल्फर एक दोस्तक पोषक तत्व है जो हमारे मिर्च के फसल के लिए एक पोषक तत्व यानी कि सेकेंडरी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी प्रदान कराने का सल्फर काम करती है। किसान भाइयों, आप अपनी शिमला मिर्च है या पतली मिर्च है उसमें सल्फर का प्रयोग आप जब दिन का टेम्परेचर लो हो, रात का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा लो हो, कोहरा पड़ रहा हो और मौसम साफ नहीं रह रहा हो, बूंदाबांदी हो रही हो, उस स्थिति में आप अपनी जो शिमला मिर्च की क्रॉप है या पतली मिर्च की क्रॉप है उसमें सल्फर का उपयोग कर देते हैं तो बेहतरीन तरीके से सल्फर हमारी मिर्च की फसल में पीलापन हटाने का काम करती है, फफूंदी को रोकने का काम करती है, एक फफूंदी नाशक का काम करती है।
ये सल्फर। तो किसान भाइयों, ये बेहतरीन तरीके से हमारे जो शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च में काम करती है। अगर इसकी मात्रा की हम बात करें, आप अपनी शिमला मिर्च है या पतली मिर्च है उसमें अगर सल्फर अस्सी परसेंट डब्ल्यू डी जी का अगर उपयोग करना जा रहे हैं तो उसे चार किलो प्रति एकड़ के अनुसार उपयोग कर सकते हैं। अगर आप सल्फर नब्बे परसेंट डब्ल्यू डी जी है जो सल्फर का उपयोग करने जा रहे हैं उसका उपयोग आप ढाई से तीन किलो प्रति एकड़ के अनुसार आप अपनी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च में इन सल्फर का उपयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप मेरे बताए अनुसार आप अपनी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च में सल्फर का उपयोग करते हैं तो ये बेहतरीन तरीके से हमारी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च में काम करती है। तो किसान भाइयों, आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि हम सल्फर का उपयोग किस मौसम में करें, कब करें और सल्फर का उपयोग कितनी मात्रा में करें और सल्फर का उपयोग करने से क्या क्या फ़ायदे देखने को मिलते हैं। इस वीडियो में आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। ये अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मिर्च की क्रॉप से संबंधित और अधिक जानकारी जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट अवश्य करें। तो फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।